हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से ALL ABOUT ITI CLASSES में। चलिए कुछ नया सीखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट सीखते हैं जो हमारे आईटीआई में आ सकता है एग्ज़ाम में। तो आज का हमारा टॉपिक है पाइथागोरस प्रमेय। ठीक है, तो आप लोग भी हेडिंग डालिए और साथ में <clears throat> नोट्स ज़रूर बनाइएगा। ठीक है, तो हेडिंग डालिए P Y T H A G O R A S, Pythagoras. अब ये जो थ्योरम है, आप लोग ने आठवीं, नौवीं या दसवीं किसी एक क्लास में इसको पढ़ा है और बहुत सारे इसके प्रमेय भी बनाए होंगे, कुछ न्यूमेरिकल भी बनाए होंगे और बहुत सारे इसके त्रिभुज से रिलेटेड सिद्धांत इससे होते हैं। ठीक है, तो चलिए पहले एग्जैक्ट डेफिनेशन देखते हैं कि पाइथागोरस है क्या। एक्चुअल में ये जो पाइथागोरस है ना, एक ग्रीक कंट्री है, उस देश का ये साइंटिस्ट थे और उन्होंने इस थ्योरम को दिया बहुत समय पहले, पाँच सौ नवासी ईसा पूर्व पहले दिया है, मतलब कई हज़ार साल पहले दिया है। इसको हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, सोचने वाली बात है, मतलब पहले से ही कितने बड़े-बड़े साइंटिस्ट रहे होंगे। ठीक है, चलिए तो पहले इसका डेफिनेशन देखते हैं एग्जैक्ट कि ये बोलता क्या है, फिर हमारे आईटीआई में किस प्रकार के इससे क्वेश्चन पूछते हैं उसको देखेंगे। ठीक है, तो मिनट, चलिए लिखेंगे, किसी भी, किसी भी समकोण त्रिभुज में, समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य शेष दो भुजाओं के, के वर्ग के योग के बराबर होता है, के बराबर होता है। ठीक है, अब इसमें समझने वाला बात क्या है कि ये थ्योरम सिर्फ समकोण त्रिभुज में लगा सकते हैं। ठीक है, जो पाइथागोरस जो सर थे उन्होंने कहा कि किसी समकोण त्रिभुज में, सिर्फ समकोण त्रिभुज में ही ये लगेगा कि कर्ण का वर्ग अन्य दो शेष भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है। अब समकोण त्रिभुज किसको बोलते हैं पहले उसको समझ लीजिए। समकोण त्रिभुज किसको बोलते हैं?
ऐसा त्रिभुज जिसमें एक कोण कम से कम 90 डिग्री का होना चाहिए। जैसे देखिए, ये समकोण त्रिभुज है, ये भी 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 समकोण त्रिभुज है। अब क्यों ये समकोण त्रिभुज है? क्योंकि इसमें का ये देखिए 90 डिग्री, 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, तो कोई ना कोई एक कोण 90 डिग्री का जरूर होना चाहिए, तभी इसमें हम लोग समकोण त्रिभुज इसको बोलेंगे। ठीक है। अब जो समकोण त्रिभुज में जो सबसे लंबी भुजा होती है उसको बोला जाता है कर्ण। ठीक है, इसमें ये कर्ण है, इसमें ये कर्ण है, इसमें ये कर्ण है, इसमें ये कर्ण है, समझ रहे हैं, इसमें ये कर्ण है। क्यों? क्योंकि सबसे लंबी भुजा को कर्ण बोलते हैं, हाइपोटेनियस ये कर्ण है। ठीक, अब एंगल के साथ जो नीचे में अटैच रहता है वो होता है आधार, और जो लंबवत रहता है वो हो गया लंब। इसमें ये आधार, ये लंब, ये हो गया लंब और ये हो गया आधार। ठीक है, ये हो गया लंब, ये हो गया आधार, सिंपल सा बात है। तो ऐसे ही कोई भी समकोण त्रिभुज में इसका वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है। ठीक है, त्रिभुज और बहुत सारे हैं लेकिन उन सब त्रिभुजों को नहीं लेंगे। जैसे ये त्रिभुज है, इसमें ये फार्मूला नहीं लगेगा, इसमें ये फार्मूला नहीं लगेगा, इसमें ये फार्मूला नहीं लगेगा, क्योंकि ये समकोण त्रिभुज नहीं है। चलिए अब इसका फार्मूला कैसे बनेगा उसको देखते हैं। पाइथागोरस जी ने क्या बोला है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है किसके, अन्य दो भुजा। अन्य दो भुजा क्या क्या है, एक है लंब का वर्ग और एक है आधार का वर्ग। ये बोला है इन्होंने कि कर्ण का जो वर्ग है वो लंब का वर्ग और आधार का वर्ग के बराबर होता है। ठीक है, अब इसमें से अगर सिर्फ कर्ण का मान पूछे तो वर्ग को हटाते हैं तो क्या लग जाता है, वर्गमूल। इससे पिछले चैप्टर में हम लोगों ने देखा है कि भाई वर्गमूल का अपोजिट वर्ग होता है, वर्ग का अपोजिट वर्गमूल होता है। तो इसमें से वर्ग को हटाएंगे तो इधर जाके लग जाता है लंब का वर्ग और आधार का वर्ग, वर्गमूल लग गया। ठीक है, मेन फार्मूला ये है, इसमें से ये कर्ण निकाल सकते हैं। अगर पूछे लंब का मान बताइए तो फिर इसी फार्मूला में कर्ण का वर्ग बराबर क्या होता है, लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। अगर लंब निकालने के लिए बोले तो आधार को इधर भेजना पड़ेगा, आधार इधर प्लस में है, इधर जाके माइनस में आ जाएगा, तो उस साइड में बचेगा लंब का वर्ग, ये हो जाएगा कर्ण का वर्ग माइनस लंब का, सॉरी कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग। अब इसमें से इस वर्ग को हटाएंगे तो इधर बचेगा लंब और ये इधर जाके हो जाएगा वर्गमूल कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग। सिंपल है, ठीक। सेम एक चीज़ और इसमें फार्मूला बनेगा, अगर इसमें से आधार का मान पूछे तो डायरेक्ट लिख सकते हैं इसको, आधार बराबर भी ऐसे निकलेगा, कर्ण का वर्ग माइनस आधार का वर्ग, ठीक है। तो इसमें से घुमा घुमा के इस तीन चार प्रकार से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। चलिए अब हमारे एग्ज़ाम में किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको बताता हूँ, फिर डायरेक्ट न्यूमेरिकल में चलेंगे, ठीक। कॉन्सेप्ट इतना ही है, किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग अन्य दो शेष भुजाओं के वर्ग के बराबर होता है, ठीक। अब क्वेश्चन क्या पूछता है, ये समकोण त्रिभुज दे देगा, लंब का मान दे देगा कुछ चार दे दिया, कर्ण का कुछ मान दे दिया, ठीक है, कर्ण बराबर पाँच दे दिया, तो पूछेगा आधार बताइए, ठीक। अगर आधार बराबर पाँच दे दिया या छः दे दिया, कोई भी दो ठो देगा, ये दे दिया ये दे दिया तो ये बताओ, ये दोनों दे दिया तो ये बताओ, ठीक है। किसी भी समकोण त्रिभुज में दो ठो मान ये देगा और तीसरा को पूछेगा। एक टाइप का क्वेश्चन ये होता है, डायरेक्ट दे देगा, ठीक। और एक टाइप का क्वेश्चन ये होता है, हम्म, और जो टाइप है वो ये है कि थोड़ा थ्योरेटिकल क्वेश्चन रहता है, ठीक। एक बारह मीटर लंबा सीढ़ी, ऐसा बोलेगा, एक बारह मीटर लंबा सीढ़ी एक दीवार पर टिका हुआ है, या फिर बोलेगा दीवार एक सीढ़ी का ऊपरी हिस्सा या एक सिरा दीवार पर टिका हुआ है और दूसरा सिरा ज़मीन से छः मीटर की दूरी पर है, तो दीवार का हाइट बताइए। घूम फिर के क्वेश्चन बन जाता है वही पाइथागोरस का, दो वैल्यू दे रहेगा और तीसरा वैल्यू हम लोग को इसमें निकालना रहता है। या इसको और घुमा के पूछ सकता है, ठीक। क्या बोलेगा, एक सीढ़ी किसी दीवार पर टिका हुआ है जिसका लंबाई ज्ञात कीजिए, यदि दीवार का लंबाई पाँच मीटर है और सीढ़ी का निचला हिस्सा यहाँ से दीवार से दस मीटर की दूरी पर है तो सीढ़ी का लंबाई बताइए। तो पूछा है क्या है, कर्ण पूछा है। ऐसे घुमा घुमा के क्वेश्चन को पूछता है, ठीक है। चलिए तो प्रश्न लिखते हैं डायरेक्टली और चार पांच न्यूमेरिकल बनाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन लिखेंगे, बारह दशमलव पाँच मीटर एक सीढ़ी, बारह दशमलव पाँच मीटर लंबी एक सीढ़ी किसी दीवार पर टिकी हुई है, किसी दीवार पर टिकी है, ठीक है। सीढ़ी का निचला हिस्सा, निचला हिस्सा दीवार से सात दशमलव पाँच मीटर दूरी पर है, सात दशमलव पाँच मीटर दूरी पर है। तो दीवार की लंबाई बताइए, दीवार की लंबाई बताओ या बताइए जो भी है, ठीक है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को बनाने के लिए आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाइए और क्या क्या दिया है उसको लिख लीजिए, ठीक है। तो चलिए एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं। ये हो गया, ठीक, ये 90 डिग्री है मान लीजिए, तो अब राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। सीढ़ी कितना लंबा दिया है, बारह दशमलव पाँच मीटर लंबा एक सीढ़ी दिया है और सात दशमलव पाँच मीटर दूरी पर दीवार से सीढ़ी का निचला हिस्सा सात दशमलव पाँच मीटर दूरी पर है। ये दीवार का हाइट बताइए, इसको दीवार मान लिया है, ठीक। सिंपल सा क्वेश्चन है। अब क्या क्या दिया है उसको हम लोग को लिखना पड़ेगा। दिया क्या क्या है भाई, ये सीढ़ी है, ये तो ये कर्ण है, ये कर्ण है, ये लंब है और ये आधार है। तो क्या दिया है, कर्ण बराबर क्या दिया है, बारह दशमलव पाँच, कर्ण बराबर बारह दशमलव पाँच और आधार बराबर कितना दिया है, क्या दिया है, आधार बराबर दिया है सात दशमलव पाँच मीटर है और लंब बराबर ये हम लोग को ज्ञात करना है, एक्स वाई जेड जो भी मान लीजिए। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या बोलता है, फार्मूला क्या है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब के वर्ग और प्लस आधार का वर्ग का। तो जो जो वैल्यू दिया है उसको लिख दीजिए और जो नहीं दिया है उसको निकालना पड़ेगा। कर्ण बराबर दिया है बारह दशमलव पाँच का स्क्वायर, लंब बराबर निकालना है, आधार बराबर दिया है सात दशमलव पाँच का स्क्वायर, ठीक है।
तो बारह दशमलव पाँच, बारह दशमलव पाँच गुणा बारह दशमलव पाँच करेंगे तो आपको लगभग मिल जाएगा एक सौ छप्पन दशमलव पच्चीस, ठीक है। लंब का वर्ग बराबर उतना ही होगा और सात दशमलव पाँच का दो बार गुणा करेंगे तो आ जाएगा छप्पन दशमलव पच्चीस। लंब का मान निकालना है, इसको इधर भेजना पड़ेगा तो ये प्लस में है, इधर जाके माइनस, सिंपल सा बात है। एक सौ छप्पन दशमलव पच्चीस माइनस छप्पन दशमलव पच्चीस बराबर इधर बच गया है लंब का वर्ग। एक सौ छप्पन में छप्पन गया तो कितना बचेगा, सिर्फ हंड्रेड लंब का स्क्वायर। तो लंब बराबर हो जाएगा अंडर रूट हंड्रेड, हंड्रेड का वर्गमूल कितना निकलता है दस, दस मीटर। तो दीवार का लंबाई बराबर कितना आ गया, दस मीटर। दीवार का लंबाई दस मीटर है। क्लियर है? ठीक। इसी प्रकार से क्वेश्चन, सिंपल सिंपल क्वेश्चन आप लोग को पूछेगा। हम्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Calculate the hypotenuse of right angle triangle whose base is 5 centimeter and height is 12 centimeter. Direct triangle बनाते हैं। ये एक ट्रायंगल दिया हुआ है, बोल रहा है, जिसमें कि कर्ण बराबर दिया है, कर्ण निकालने के लिए बोल रहा है, ठीक, कर्ण ज्ञात करिए बोल रहा है, जिसमें का बेस, ये आधार जो है ये दिया है पाँच मीटर का और हाइट जो है बारह मीटर का दिया हुआ है, सॉरी सेंटीमीटर में है दोनों, ये भी सेंटीमीटर है, ये भी सेंटीमीटर है, ठीक, बारह सेंटीमीटर का हाइट है और बेस कितना है पाँच सेंटीमीटर का, तो कर्ण का वैल्यू ज्ञात कीजिए। सिंपल है। तो सबसे पहले क्या क्या दिया है उसको लिख लीजिए। दिया है कर्ण बराबर नहीं दिया है, ज्ञात करना है। लंब बराबर दिया है बारह सेंटीमीटर, आधार बराबर दिया है पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या बोलता है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो कर्ण सबका मान रख देते हैं, कर्ण बराबर नहीं दिया है, लंब बराबर दिया है बारह का वर्ग और आधार बराबर दिया है पाँच का वर्ग। बारह बारह होता है एक सौ चवालीस, पाँच पंचे होता है पच्चीस, कर्ण का वर्ग। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए तो एक सौ चवालीस और पच्चीस होता है वन सिक्सटी नाइन और अगर कर्ण का मान निकालें तो ये हो जाएगा अंडर रूट वन सिक्सटी नाइन। तो वन सिक्सटी नाइन किसका होता है भाई? तेरह का वर्गमूल होता है। तो कर्ण बराबर क्या मिल गया? तेरह। तो यहाँ पे लिख सकते हैं तेरह। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन बोल रहा है hypotenuse of a triangle is 25 centimetre, if one side of the triangle is 24, find the length of the third side. Same simple question है, ये दिया हुआ है। ठीक है, बोल रहा है 25 सेंटीमीटर का हाइपोटेनियस है, 25 सेंटीमीटर का कर्ण दे दिया गया है और कोई भी एक साइड जो है 24 सेंटीमीटर का है, तो एक और साइड जो बच रहा है उसको ज्ञात कीजिए। ये कर्ण दे दिया, लंब दे दिया, आधार दे दिया। अगर क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको लगे कि इसको 24 लेना है तो इसको भी 24 ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए क्या क्या दिया है, दिया है में लिख सकते हैं कर्ण बराबर दिया है 25 सेंटीमीटर, लंब बराबर दिया है 24 सेंटीमीटर, आधार बराबर ज्ञात करना है, ये एक्स है, ज्ञात करना। राइटिंग थोड़ा सा अच्छा नहीं बनता भाई, आप लोग थोड़ा सा समझने का कोशिश करिएगा। तो पाइथागोरस से हम लोग को क्या पता है, पाइथागोरस क्या बोलता है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब के वर्ग और आधार के वर्ग के। इतना तो सब क्वेश्चन में लिखना है। अब कर्ण का मान दिया है 25 का वर्ग, लंब बराबर दिया है 24 का वर्ग, आधार का वर्ग निकालना है। ठीक है, तो 25 गुणा 25 कितना होगा, 625। ठीक है, वर्ग निकालने से 24 का करने से आ जाता है 576। ठीक, प्लस आधार का वर्ग। अब 576 को इधर ले आइए, 576 को इधर ले आइए, तो ये हो जाएगा 625 माइनस पाँच सौ छिहत्तर बराबर हो गया आधार का वर्ग। इन दोनों को घटाएंगे तो मिलेगा आपको उनचास बराबर आधार का वर्ग। तो आधार बराबर अंडर रूट लगाएंगे उनचास में, उनचास किसका वर्गमूल है, किसका वर्ग है, ये हो जाता है सात का, सात सत्ते होता है उनचास, तो आधार बराबर आ गया सात सेंटीमीटर। यहाँ पे लिख दीजिए सात सेंटीमीटर। ठीक, सिंपल क्वेश्चन है। आप लोग को भी पहले ऐसे ही ट्रायंगल बना लेना है, तब क्वेश्चन बनाना चालू करिए, तो बड़ा आसानी से क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो चार क्वेश्चन और देखते हैं, सब, सब ऐसे ही क्वेश्चन पूछेंगे, सिंपल सिंपल, कोई हार्ड क्वेश्चन इसमें नहीं पूछने वाला है। A ladder is 15 meter long, is placed leaning against a wall with its lower end and 5 meter away from the base of the wall. Find the height of the point where the top of the ladder touch the wall. ठीक है, क्या है जो बुक है जिसमें क्वेश्चन ले रहा हूँ वो इंग्लिश में है, इसलिए थोड़ा सा आप लोग को दिक्कत होगा, इसलिए क्वेश्चन को डायरेक्ट उसमें से नहीं लिया हूँ, मैं पढ़ दे रहा हूँ, उसके बाद आप लोग को डायरेक्ट बता दे रहा हूँ। ठीक है, तो पहले ट्रायंगल बना लेते हैं। बोल रहा है पंद्रह मीटर लंबा एक सीढ़ी है, तो सबसे लंबा सीढ़ी तो यही होता है, ये पंद्रह मीटर हो गया, कर्ण हो गया, एंड और लोअर एंड जो है सीढ़ी का वो five metre away from the wall है, from the base of the wall, तो ये बेस ऑफ द वॉल है और यहाँ से फाइव मीटर अवे है, पाँच मीटर की दूरी पर है। तो दीवार का हाइट बताइए बोल रहा है, where the top of the ladder touch the wall, कहाँ पे टच करेगा। सिंपल सा बात है, क्या क्या दिया है लिख लेते हैं। दिया है कर्ण बराबर क्या दिया है पंद्रह मीटर, लंब ज्ञात करना है, लंब ज्ञात करना है, एक्स मान लीजिए, और आधार बराबर दिया है पाँच मीटर, आधार बराबर पाँच मीटर। ठीक है, तो पाइथागोरस से हम लोग को क्या पता है, कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब का वर्ग और आधार के वर्ग के। ठीक है, तो कर्ण बराबर सबका मान लिख देते हैं पच्चीस, सॉरी पंद्रह का स्क्वायर प्लस लंब बराबर निकालना है तो इसको लंब ही रहने देते हैं, आधार बराबर पाँच का स्क्वायर, तो पंद्रह गुणित पंद्रह करेंगे तो हो जाता है दो सौ पच्चीस। ठीक है, प्लस लंब का स्क्वायर पाँच पंचे पच्चीस, इसको इधर ले आइए, दो सौ पच्चीस माइनस पच्चीस इक्वल टू लंब का वर्ग। ठीक, अब इसको घटाइए, ये हो गया दो सौ ठीक है, 200 बराबर हो गया लंब का वर्ग। तो लंब निकालेंगे तो ये हो जाएगा अंडर रूट दो सौ। आप लोग इसको भाग विधि से निकाल लीजिएगा, ठीक है। 200 का वर्गमूल लगभग आता है चौदह दशमलव चौदह के आसपास आता है। तो दीवार का जो हाइट है वो चौदह दशमलव चौदह के आसपास हो जाता है, ठीक है, चौदह दशमलव चौदह, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न ऐसे ही हैं, सिंपल सिंपल प्रश्न है, कोई बहुत हार्ड प्रश्न इसमें से नहीं पूछता है। चलिए एक हार्ड क्वेश्चन देखते हैं। एक हार्ड क्वेश्चन देखते हैं कि अगर क्वेश्चन और टफ करना चाहे तो कैसे कर सकता है। क्वेश्चन लिखेंगे, ये बोल रहा है, इसमें पहले आप लोग को ये जो सिचुएशन है उसको समझा देता हूँ मैं आपको। ये हो गया, और एक मिनट, हम्म, ये ऐसा सिचुएशन है। अब क्वेश्चन क्या बोलता है, हम्म, देखिए बोलता है 10 मीटर लंबा एक सीढ़ी है, ठीक है, 10 मीटर लंबा एक सीढ़ी है और दीवार का हाइट 6 मीटर है, इसी पे वो टिका हुआ है सीढ़ी, ठीक। 6 मीटर हाइट का दीवार, 10 मीटर लंबा सीढ़ी उस पर टिका हुआ है, ठीक है। तो ये बोलता है अगर ये सीढ़ी, अगर ये सीढ़ी ऊपर से 2 मीटर खिसक जाता है, 2 मीटर नीचे खिसक गया, पहले यहाँ तक सीढ़ी था, खिसक के यहाँ पे आ गया है सीढ़ी, ठीक, 2 मीटर खिसका तो सीढ़ी का निचला हिस्सा, ये हिस्सा कितना खिसकेगा, कुछ ना कुछ खिसकेगा ना भाई, ऊपर खिसकेगा तो इधर भी खिसकेगा। तो ये सिचुएशन को देखिए, पहले ये था, पहले सीढ़ी इतना ऊपर में था, 2 मीटर खिसका, 2 मीटर नीचे आ गया, तो इधर भी कुछ खिसकेगा ना, इधर भी खिसका, देखिए ये यहाँ तक था, पहले यहाँ तक आता था, सीढ़ी यहाँ तक आ गया। तो ऊपर हिस्सा 2 मीटर खिसकेगा तो निचला हिस्सा कितना खिसकेगा, यही पूछ रहा है क्वेश्चन।
ठीक है, इसको कैसे निकालेंगे? अच्छा, पहले क्वेश्चन में इसमें आपको पहले आधार निकाल लेना है, फिर दूसरा सिचुएशन में भी आधार निकाल लेना है। इसमें ये दस और इसमें चार हो जाएगा, दो मीटर खिसक गया तो इसमें आधार निकाल लीजिए, इसमें आधार निकाल लीजिए और दोनों को माइनस कर दीजिए, सिंपल सा बात है। तो सिचुएशन ये वन है, ये सिचुएशन टू है। पहले सिचुएशन वन को देखिए, इस त्रिभुज को पहले देखिए। ये त्रिभुज क्या बोलता है, कर्ण बराबर क्या दिया है इसमें दस, इसमें लंब बराबर दिया है छः, आधार नहीं पता, निकालना है तो निकाल लेते हैं। दस का स्क्वायर बराबर लंब बराबर कितना दिया है, लंब बराबर हम लोग को दिया है छः, छः का स्क्वायर, आधार निकालना है, आधार का स्क्वायर दस दहम सौ, छः छक्के छत्तीस प्लस आधार का वर्ग दस इधर ले आइए, सौ माइनस छत्तीस इक्वल टू आधार का वर्ग, तो ये कितना हो जाएगा चौंसठ इक्वल टू आधार का वर्ग। तो अंडर रूट इतना कर दीजिए आधार, तो ये हो जाएगा आठ, आधार बराबर आठ निकल जाएगा। ठीक है, ठीक है। अब इसमें अगला जो सिचुएशन बनता है, ये जो एक्स है इसको निकाल लीजिए, दूसरा सिचुएशन में भी एक्स को निकाल लेते हैं, तो एक बार और इसको हल कर लेते हैं। दूसरा सिचुएशन, इतना पहला सिचुएशन का आधार इतना निकला, अब इसको भी निकाल, दोनों जो आधार आएगा उसमें से माइनस कर देंगे। जो पहला आधार था वो आठ आ गया। अब इसको देखिए, इसमें कर्ण का वर्ग बराबर दस हो गया, लंब बराबर कितना है चार का स्क्वायर प्लस आधार बराबर कितना है निकालना है, तो ये हो जाएगा चार दस दाम सौ, और ये हो जाएगा चार चौक सोलह प्लस ये कितना हो जाएगा आधार का वर्ग। हंड्रेड में से सोलह माइनस करेंगे आधार का वर्ग, तो ये हो जाएगा चौरासी इक्वल टू आधार का वर्ग। ठीक, तो आधार निकालेंगे तो अंडर रूट चौरासी, ये कितना आ जाएगा, अंडर रूट चौरासी बराबर कितना होगा, कितना होगा nine point one six five metre के आसपास के आसपास होगा। ठीक है, तो पहला जो सीढ़ी था यहाँ तक था और अभी जो सीढ़ी है वो यहाँ तक है, तो इतना खिसका, ये एक्स दिख रहा है उतना ही खिसका। ठीक, तो दोनों को माइनस कर देंगे तो निकल जाएगा ये कितना खिसका, मतलब ये आठ निकाल लिया ना भाई, ये निकाल लिए आठ, फिर दूसरा बार में कितना निकाल लिए nine point one six five, तो ये कितना बचा, तो ये बचेगा nine point one six five minus eight, तो ये हो गया one point one six five.
ठीक है, इतना मीटर खिसकेगा ये सीढ़ी। ठीक, अब आप लोग के पास जो बुक होगा उसमें आप लोग और थोड़ा स्टडी करिए और बहुत जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके क्वेश्चन बनाइए। ठीक, जितना ज़्यादा न्यूमेरिकल आप लोग सॉल्व करोगे उतना ही ज़्यादा इसमें क्वेश्चन आपको ईजी लगने लगेगा। ठीक है, एक आध क्वेश्चन और बना लेते हैं। ठीक, चलिए एक क्वेश्चन और बनाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो पूछता नहीं है इस यूनिट से। चलिए एक जियोमेट्री के क्वेश्चंस और देखते हैं। ये डायरेक्ट क्वेश्चन दिया हुआ है। ठीक है, ठीक है, इधर को मिटा दीजिए। ये डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन दिया है बुक में। ठीक है, ये बोलता है यहाँ से यहाँ तक ये जो पूरा हाइट है 20 मीटर का है। अब सेंटर से एक लाइन गया है और ये, ये बीच में कुछ गैप है ना, हम्म, ये गैप एक्स है, इसी को निकालना है बोल रहे हैं। और यहाँ से यहाँ ये रेडियस जो है आर, ये बराबर दिया है 28। अब पूछ रहा है इस गैप का एक्स का मान का बताइए, एक्स के मान को बताइए। ठीक है, तो वर्गमूल के अंदर है तो हम लोग को सिंपल सा ट्रायंगल बनाना है जो राइट एंगल हो। ठीक, तो एक राइट एंगल ट्रायंगल इसमें बनेगा। देखिए ये यहाँ से यहाँ गया, ये जो लाइन है ये कितने का है, 28 का है। ये टोटल कर्व तक जाएंगे तो कितना होगा, 28 ही होगा, क्योंकि रेडियस है, घूम रहा है पूरा, ये रेडियस है तो ये भी 28 है। ये यहाँ तक 28 है, बट हम लोग को यहाँ तक को निकालना है। ठीक, अब ये टोटल कितना है 20, तो ये 10, ये 10, तो ये वाला जो लाइन है ये हो गया 10 का, ये नहीं पता, इसी को निकाल लेते हैं। और ये यहाँ तक देखिए, ये तीन सिचुएशन बना है। यहाँ तक पूरा कितना है 26, और ये कितना है 26। ये निकाल लेते हैं, ये निकालना पड़ेगा ये वाला, और टोटल में घटाएंगे तो आ जाएगा आंसर। चलिए, तो ये ट्रायंगल हम लोग का बन गया, ये वाला। ये कितना है दस, ये कितना है अट्ठाईस, ये नहीं पता, ये निकाल लेते हैं। सिंपल है, कर्ण का वर्ग इक्वल टू लंब स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो इसमें कर्ण कितना है अट्ठाईस, अट्ठाईस स्क्वायर इक्वल टू लंब बराबर कितना है दस का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो अट्ठाईस का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा छः सौ छिहत्तर, ये दस का हो गया सौ प्लस आधार का स्क्वायर। तो, तो इधर छः सौ छिहत्तर माइनस हंड्रेड कर दीजिए और ये हो गया आधार का स्क्वायर, कितना बचेगा पाँच सौ छिहत्तर बराबर आधार का स्क्वायर। तो इधर लग जाएगा अंडर रूट, अरे बच जाएगा आधार पाँच सौ छिहत्तर किसका है भाई, पाँच सौ छिहत्तर आता है चौबीस का, ये आधार। तो ये कितना निकल गया चौबीस, ये आ गया चौबीस और टोटल कितना है यहाँ तक चौबीस है और पूरा टोटल छब्बीस है, तो ये कितना बचेगा दो, तब तो चौबीस और दो छब्बीस होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन इसमें पूछेगा, ठीक है। और किसी स्टूडेंट को अगर नहीं समझ आया होगा पाइथागोरस तो डायरेक्ट कांटेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, इसमें बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं पूछता, आज का क्लास यहीं ख़त्म करते हैं। और वीडियो आप लोग देखते रहिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए और लाइक और कमेंट ज़रूर करिए, ठीक है। Thank you for watching.